आपको आज हमारे ट्रेलर रिव्यू में खास क्या है ट्रेलर रिव्यू में खास है सहाईना का ट्रेलर विमिन्स डे वाले दिन साइना का ट्रेलर फाइनले रिर्लीस कर गया है खैर ये फिल्म बायोपिक से जादा चर्चाओं में तब बनी जब शद्धा गपूर को फिल्म में रिप्लेस किया परिनीती चोपडा ने बाद्मिन्टन प्लेयर साइना नहवाल का रोल इसमें प्ले कर रही है परिनीती चोपडा अब इनकी आक्टिंग से तहस नहस होगा आपके दिमाग का जोपडा या फिर बॉक्स ओफिस पर जंडे गाड़ कर ये मूवी कमाएगी रोकडा आज हम आपको बताएंगे अपने इस ट्रेलर रिव्यू में सत्य पहले हम आपको बता दें कि ये फिल्म साइना नहवाल पर है साइना और सान्या में बिल्कुल भी कन्फ्यूज होने की आपको जरुवत नहीं है साइना रैकेट से बैडमिंटन खेलती है और सान्या रैकेट से टैनिस और ये फिल्म बैदमिंटन प्लेयर वाली साइना नहवाल की है वैसे ये बात तो सही है कि बायोपिक्स की वज़ा से कॉपी कर रहे बॉलिवुड में फिल्मों में कुछ रियालिटी दियों आ ही जाती है लेकिन ट्रेलर इतनी खास नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि शुरू के ट्रेलर में दो मिनट तक तो आपको यही लगेगा कि मौन विटा की आया चल रही है ट्रेलर के 30 सेकिंड में आपको ये लगने लगेगा कि अभी तन की शक्ती मन की शक्ती वाली लाइन्स आने वाली है लेकिन बेढ़ाल पूरा ट्रेलर देखने के बाद भी आप साइना नहवाल के लाइफ स्ट्रगल से अपने आपको रूलेट बिलकुल नहीं कर पाएंगे अगर आप ट्रेलर देखते हैं तो आपको समझ में आएगा कि परिनीती चोपडा इसमें बिलकुल भी साइना नहवाल जैसी नहीं लग रही है परिनीती के मकाबले जो छोटी साइना बनी हैं वो जादा साइना जैसी लग रही है किसी भी बायोपिक को स्ट्रॉंग बनाने वाला होता है रोल प्ले करने वाला कैरेक्टर लेकिन आक्टर परिनीती चोपडा ऐसी बिलकुल भी नहीं लग रही है चाहे बात करें सुषान सिंग राजपूत की फिल्म मेमेस धोनी की जिसमें वो क्रिकिटर जैसे बिलकुल नजर आ रहे है फरान अक्तर की जो कई जगाहों पर मिलका सिंग से जादा मिलका सिंग जैसे लग रहे है यह बात करें प्रियंका चोपड़ा की जो मैरी कॉम जैसी तो नहीं लगती है लेकिन अपनी आक्टिंग के अदम से उन्होंने फिल्म में जो बॉक्सिंग की स्पिरिट है उसको जिन्दा रखा है और यही फरक है परिनीती की जो अपनी लिमिटेद आक्टिंग स्किल्स है उस वज़ा से वो करेक्टर के साथ बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं होती है तो फिल्म मेकर्स को शायद ये बात समझ में बिल्कुल नहीं आई है कि साइना नेवाल के खेल ने लोगों को दिल जीता है ना कि उनके तिल ने क्यूंकि परिनीती के चेहरे पर उनके तिल के अलावा ऐसा कुछ भी नहीं है जो उने साइना जैसा बनाता हो वरना जैसी तारीफ आज के समय में रनवीर सिंग की कपिल देव के बनने पर हो रही है परिनीती चोपड़ा की भी हो ही राती परिनीती से जादा जान ढाली है ट्रेलर में चाइल्ड आर्टिस ने जिसने बिना किसी डायलोग के सिर्फ अपने एक्स्प्रेशन के दम पर ट्रेलर में साइना की स्पिरिट को जिंदा रखा हुआ है परिनीती की बात करें, तो परिनीती चोपडा की बीटे साल भले ही फिल्म कोई रिलीज ना हुई हो, लेकिन इस साल के शुरुवात में ही उन्होंने तीन फिल्मों का दामा का दे दिया है 26 फरवरी को परिनीती चोपड़ा की फिल्म नेट्फिक्स पर रिलीज हुई थी इसके बाद सोमवार को फिल्म जो साइना उनकी आने वाली है उसका ट्रेलर भी रिलीज हो चुका है 26 मार्च को ये फिल्म रिलीज होगी बीच में उनकी अरसे से अटकी पड़ी फिल्म संदीप और पिंकी फरार भी सिनेमा घरों में जल रही पहुँच जाएगी डिरेक्टर अमोल गुपता ने बादमिंटन खिलाडी साइना नेवाल की बायोपिक साइना श्रद्धकपूर के साथ शुरूगी थी श्रद्धकपूर को इससे बहतर फिल्म लगी स्ट्रीट डांसर तो भाई वो स्ट्रीट डांसर की राहों पे निगल गए फिल्म के शूटिंग बीच में ही रोग दी उन्होंने और फिर फिल्म में एंट्री होती है परिनीधी चोपड़ा की फिल्म के ट्रेलर लांच में परिनीधी बताती है कि भले ही उनकी फिल्म में एंट्री देर से होई हो लेकिन इस वज़े से उनका उनकी काम पे कोई भी असर नहीं पड़ा है परिनीधी कहती है कि मेरे उपर सिर्फ अपने निर्देशक के सामने खुद को साबित करने का दबाव था बाद्मिंटन सीखने का दबाव था बस बागी किसी भी तरीके का दबाव उन्होंने महसूस नहीं किया फिल्म साइना को देश की बड़ी फिल्म वा म्यूजिक कमपनी टी सिरीज रिलीस कर रही है फिल्म के OTT राइट्स बिक चुके हैं और साल 2019 में रिलीस हुई फिल्म जलवरिया जोडी के बाद परिनीधी की ये पहली फिल्म होगी जो थियेटर्स पर दस्तक देगी फिल्म के मेकिंग्स के दौरान बैडमिंटन चांपिन साइना नेवाल से मिली मदद का जिक्र भी परिनीधी यहां पर करती हुई दिखाई थी परिनीधी बताती है कि हमें साइना का पूरा साथ मिला है उन्होंने अपने जीवन के हर पहलू को हमारे सामने खोल के रख दिय मैं उन्हें कभी भी फोन कर सकती थी वीडियो कॉल कर सकती थी और वो हमेशा मेरे हर सवाल का जवाब देती थी देखा जाए तो इस सर्य से हमने अपना सारा काम बहुत अच्छे तरीके से कर लिया हर यारना की साइना नेवाल को बैडमिंटन चांपिन बनाने में उनकी मां का बहुत बढ़ा हाथ है बच्छमत में उनकी ट्रेनिंग सेंटर तक ले जाने वाली उनकी मां ही थी और इस फिल्म में भी उनकी मां ने पहले ही सीन से जान डाल दी है महीला दिवस पर रिलीज हुए फिल्म के ट्रेलर को लोग काफी पसंद भी कर रहे हैं बहुत सारे लो हमें comment sections में जरूर बताएं साथ ही हमारे चानल को subscribe करके बल ऐकन प्रेस करें ताकि हमारे latest update आपको सबसे पहले मिले हैं और जाते चाते हमारे इस वीडियो को like और share करना बिलकुल न भूले